हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप घर बैठे-बैठे अपने पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि जब भी आप ऑनलाइन पैन कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका जो पैन कार्ड है वो चार से पाँच दिन के अंदर अंदर आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाता है। तो आपका जो फिजिकल पैन कार्ड है उसको आपके घर तक आने में चौदह से पंद्रह दिनों का टाइम लग सकता है। तो इसलिए अगर आपको ज़रूरी है, यानी कि पहले ज़रूरत पड़ती है, तो आप अपने पैन कार्ड को अपनी ईमेल आईडी पर ही डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपने इसे कैसे डाउनलोड करना है, कंप्लीट डिटेल आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए आपने क्या करना है, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है।
पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमने गूगल क्रोम में पैन कार्ड डाउनलोड एंटर करना है। तो यहाँ हमारे पास टॉप पर जो लिंक आएगा गेट ई पैन कार्ड, हमने इसी लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ हमने पैन कार्ड वाला ऑप्शन ही सिलेक्टेड रहने देना है और नीचे अपना पैन नंबर एंटर करना है, आधार कार्ड नंबर एंटर करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, जीएसटी नंबर एंटर करना ऑप्शनल है। अगर आपके पास आपका जीएसटी नंबर अवेलेबल है तो आप यहाँ पर एंटर करोगे, अदरवाइज मैंडेटरी नहीं है। तो नीचे हमने चेकबॉक्स पर टिक करना है और I am not a robot वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करते ही आपको यहाँ आपकी सारी डिटेल शो होगी और आपसे यहाँ पूछा गया है कि आप ओटीपी कैसे रिसीव करना चाहते हैं, ईमेल आईडी पर या फिर मोबाइल नंबर पर और या फिर दोनों पर। तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर ईमेल आईडी वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, यानी कि हम ओटीपी ईमेल आईडी पर रिसीव करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमने यही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। नीचे हमने आई हेयर बाय कंफर्म के चेकबॉक्स पर टिक करना है और जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अब हमारी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, हमने वो सेम ओटीपी यहाँ पर एंटर करना है और वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि आपको पैन कार्ड डाउनलोड करने के लिए फीस भी पे करनी होगी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर continue with paid e PAN download facility वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ हमने पेमेंट करने के लिए पेमेंट मोड सिलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर online payment through bill desk वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ हमने आठ रुपये छब्बीस पैसे की पेमेंट करनी है। नीचे हमने I agree to the terms of service वाले चेकबॉक्स पर टिक करना है और प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने पे कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ आप किसी भी पेमेंट मेथड का यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस कंप्लीट करना है और आप यहाँ देख सकते हैं ट्रांजैक्शन स्टेटस में सक्सेस शो हो रहा है। तो हमने यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ हमने generate and print payment receipt वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पेमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाएगी। आप इस स्लिप को डाउनलोड करना चाहो तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके लिए हमने डाउनलोड पीडीएफ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और पैन कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है e PAN is sent at your email ID, means आपका पैन कार्ड आपकी ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया गया है। आप इसे अपनी ईमेल आईडी से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आपने अपनी ईमेल आईडी ओपन करनी है और इस फाइल को ओपन करना है। इसके लिए डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके लिए हमने पासवर्ड एंटर करना है।
पासवर्ड में हमने अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो इतना करते ही आप यहाँ देख सकते हैं आपका जो pan card है वो यहाँ पर सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाता है। तो ये आपका ओरिजिनल pan card ही है, आप इसे कहीं भी इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको इमरजेंसी है, आपको आपका pan card जल्दी चाहिए, तो आप इस pan card का भी यूज़ कर सकते हैं।
I hope आपको क्लियर होगा कि कैसे आप घर बैठे बैठे अपने pan card को इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for listening and thank you everyone.